क्लास सिक्स जय माँ सरस्वती। सो स्टूडेंट जैसा कि आपको पता है कि हमारा फ़र्स्ट चैप्टर स्टार्ट हुआ है एंड हमारी आज एक्सरसाइज 1.1 शुरू हो रही है। तो हम अपने एक्सरसाइज 1.1 शुरू करते हैं। ओके तो that first question is fill in the blanks and number one हमें इसमें फिल करने हैं, अपने ब्लैंक्स को फिल करना है। तो हमारा फ़र्स्ट क्या है? One lakh is equal to अब यहाँ पे किसी ने पहले से फिल कर रखा है तो हम इसे फिर देखेंगे क्या ये करेक्ट है या नहीं। ओके तो one lakh is equal to ten thousand यहाँ पे ब्लैंक है हमारा तो हमें हमें क्या कह रखा है? वन लैख तो देखो हम इसको कर लेते हैं फ़र्स्ट में तो हमारा ए है क्या? One lakh is equal to dash ten thousand you thousand okay तो हमारा वन लैख कितना होता है? One into and five zero sorry into का मैंने एंड फाइव जीरोस ओके तो ये फोर एंड फाइव और टेन थाउज़ेंड कितना होता है? टेन एंड थाउज़ेंड ओके तो ये हमारे कितने हो गए? टेन एंड थाउज़ेंड थाउज़ेंड में three zeros plus ten okay लेकिन हमारे यहाँ पे कितने ज़ीरोज़ हैं? फाइव है, यहाँ पे कितने हैं? फोर। तो हमें वन ज़ीरो और चाहिए तो हम क्या कर लेंगे उसको टेन। तो अगर हमारे पास वन ज़ीरो, और जब हम किसी वन में वन ज़ीरो करते हैं तो वो कितना हो जाता है? टेन हो जाता है। तो हमारा यहाँ पे कितना आएगा? टेन। तो दैट इज़ यहाँ पे टेन किया तो ये क्या हमारा करेक्ट है। ओके, एंड बी इज़ क्या है? वन मिलियन। तो हमारा क्या है? One million is equal to dash hundred thousand. Okay, ये थाउज़ेंड को मैं एडजस्ट कर रही हूँ। तो वन मिलियन में हमारे कितने ज़ीरो होते हैं? तो जो हमारा मिलियन होता है ये हमारा इंटरनेशनल सिस्टम का होता है, यानी हमारा क्या होता है? Ten lakh is equal to one million. Okay, यानी अब हमारे टेन लाख में कितने होंगे? देखो वन मिलियन में होते हैं हमारे six zeros. Okay, three four five and six and hundred thousand है तो हमारा फर्स्ट में हंड्रेड थाउजेंड, तो हंड्रेड थाउजेंड के लिए क्या करेंगे हम? हंड्रेड थाउजेंड, हंड्रेड हमारा और थाउजेंड, वन टू थ्री, तो यहाँ पे कितने हमारे थ्री एंड टू, यानी फाइव ज़ीरो से और यहाँ पे सिक्स है, तो हम यहाँ पे क्या कर लेंगे? वन ज़ीरो ऐड करेंगे तो हमारा कितना हो जाएगा? वन मिलियन हंड्रेड थाउजेंड के बराबर हो जाएगा। तो ये इक्वल हो जाएंगे। तो यहाँ पे भी क्या आ गया हमारा? टेन थाउजेंड आ गया। तो एंड अगला देखते हैं हम, सी देखते हैं। तो सी क्या है हमारा? One crore is is equal to dash ten lakh. Okay, तो वन करोड़ में कितने ज़ीरोज़ होते हैं? थ्री फोर फाइव सिक्स। तो देखो ये कितना हो गया हमारा? One ten hundred thousand ten thousand lakh ten lakh and crore. Okay, तो कितने ज़ीरोज़ हो गए? टू फोर यानी one two three four five six seven. Okay, and ten lakh में देखते हैं तो टेन लाख में कितने होंगे हमारे? Ten plus lakh, one two three four five, तो यानी one two three four five six. तो यहाँ सेवन है, यहाँ सिक्स है, तो हमें कितना ऐड करना पड़ेगा? वन ज़ीरो। ओके, तो हमारा कितना हो जाएगा? टेन लाख। That mean ये भी हमारा करेक्ट है। ओके, एंड अब देखो अगला डी देखते हैं हम। डी क्या है हमारा? One crore is equal to dash million. तो हमारा जो वन करोड़ है वो डैश मिलियन के बराबर है। तो सबसे पहले तो वन करोड़ कर लेंगे, वन करोड़ ये कितने हो गए? One two three four five six seven. और मिलियन, तो मिलियन कितने के बराबर होता है हमारे? टेन थाउजेंड के बराबर होता है, यानी टेन लाख के बराबर होता है। ओके, तो टेन लाख के बराबर हमारा मिलियन में कितने होंगे हमारे? ज़ीरो, सिक्स ज़ीरोज़ होंगे। Okay, two three four five six. तो ये कितने हैं? सिक्स है, ये सेवन है, तो कितने? वन ज़ीरो ऐड करना होगा, तो हमारा कितना होगा? मिलियन के बराबर होगा, यानी ये भी हमारा करेक्ट है। ओके, अब नेक्स्ट देखते हैं one million is equal to ten lakh, तो इसको आप होमवर्क करेंगे। ओके, एंड नेक्स्ट करते हैं। तो इसमें हमने क्या करना है, यहाँ पे करेक्टली न्यूमरल्स हमारे जो हमें ये दे रखा है ना, राइट द न्यूमरल्स कह रहा है हमसे, तो जो यहाँ पे हमें दे रखे हैं ये वर्ड्स में हमें नंबर दे रखे हैं, तो इनको हमें न्यूमरल्स में करना है। ओके, तो इसमें हम फर्स्ट देखते हैं क्या है, seventy three lakh seventy five thousand three hundred seven. तो सेवेंटी थ्री लाख कह रहा है हमसे सबसे पहले, तो हम क्या कर लेंगे, देखो सेवेंटी थ्री को लिख लेंगे एज इस सेवेंटी थ्री हमने क्या लिख लिया, ये कौन सा सेकंड का ए है। ओके, तो सेवेंटी थ्री को हमने एज इस लिख लिया। देखो क्या कह रहा है आगे, seventy three lakh seventy five thousand three hundred seven. तो सेवेंटी थ्री लाख, तो देखो सेवेंटी थ्री तो लिख लिया, तो लाख में कितने जीरोस होते हैं, फाइव, तो हम क्या कर लेंगे, फाइव ब्लैंक्स कर लेंगे। Okay, one two three four and five. तो क्या कह रहा है, seventy three, seventy three lakh seventy five thousand, तो उसके बाद हम क्या पुट कर देंगे, सेवेंटी फाइव थाउजेंड। क्या थ्री जीरो थ्री ब्लैंक्स है हमारे थाउजेंड के लिए, यस है। तो फिर क्या है, seventy five thousand three hundred seven, तो यहाँ पे कर देंगे three hundred seven. Okay, that is, और हम इन ब्लैंक्स को हटाएंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, ये कौन से फॉर्म में आ जाएगा हमारा, न्यूमरल्स की फॉर्म में आ गया। और बी, अब देखो बी पे क्या है, nine crore five lakh forty one. तो नाइन करोड़ के लिए सबसे पहले नाइन और करोड़ में कितने ज़ीरोस होते हैं? सेवन तो one two three four five six seven तो हमारे सेवन ब्लैंक्स हो गए। तो आगे क्या करें? Nine crore five lakh. Five lakh कह रहे हैं ना तो हम यहाँ पे क्या करेंगे? नाइन करोड़ फाइव लाख। तो फाइव लाख में हमारे कितने ज़ीरोस होते हैं? फाइव ज़ीरोस होते हैं तो one two three four five six. तो अब ये तो सिक्स हो गए तो हम क्या करेंगे यहाँ पे ज़ीरो फिल कर देंगे, ओके। तो अब यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा? फाइव आ जाएगा, ओके। तो अब देखो कितने क्या हमारे यहाँ पे फाइव ज़ीरोस आने वाले हैं, तो one two three four five, yes. तो ये क्या हमारा क्या हो गया? फाइव लाख हो गया। तो क्या करें? फाइव लाख फोर्टी वन। अब देखो इसमें हमें ना थाउजेंड का, ना ही थाउजेंड का हमें टर्म दिया है, ना ही हंड्रेड का, तो फोर्टी वन कह रहा है हमसे, तो हम यहाँ पे फोर्टी वन फिल कर देते हैं और इनकी जगह पे ज़ीरोस फिल कर देंगे, ओके। अब देखो सी देखते हैं, सी देखो क्या है, seven crore fifty two lakh twenty one thousand three hundred two. तो देखो सबसे पहले क्या कह रहा है, सेवन, सेवन करोड़, सेवन करोड़ कह रहा है ना, तो देखो सबसे पहले कर देते हैं सेवन, एंड करोड़ में कितने ज़ीरोज होते हैं हमारे? Seven, one two three four five six seven, okay. क्या कह रहा है? सेवन करोड़ फिफ्टी टू लाख। तो अब यहाँ पे हम करते हैं फर्स्ट में फिफ्टी टू कर देते हैं, फिफ्टी टू लाख कह रहे हैं, तो लाख में हमारे कितने ज़ीरोस होते हैं? फाइव। तो क्या फाइव है? One two three four five, yes हमारे फाइव है। तो फिर क्या कह रहे हैं? Crore fifty lakh lakh twenty one thousand, तो ट्वेंटी वन हम यहाँ पे फिल कर देते हैं। ट्वेंटी वन थाउजेंड में हमारे थ्री ब्लैंक्स हैं, येस हैं, twenty one thousand three hundred two, तो थ्री हंड्रेड टू, ओके। तो ये हमारा फिल कर दिया हमने, ओके। तो हम इसे ऐसे डिनोट करेंगे। अब देखो जो बाकी के हमारे हैं, जो नेक्स्ट है उसे आप होमवर्क करेंगे, और उसके बाद हमारे कुछ ये अकॉर्डिंग टू इंडियन सिस्टम में हमें क्या करना है, इसे न्यूमरेशन करना है, वर्ड्स में लिखना है हमें इन्हें, तो इसे हम कल देखेंगे। Thank you guys.